नमस्कार, इस वक्त बड़ी खबर Odisha से आ रही है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। Odisha में पहली बार ऐसा होगा जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन सकती है Odisha के भीतर। ये बहुत बड़ी खबर बीजेपी के लिहाज से, क्योंकि अब तक यही देखा गया है कि जब से Odisha का गठन हुआ वहां पर चुनाव हो रहे थे। पहली बार ऐसा होगा कि बीजेपी अपने दम पर बिना किसी की मदद के सरकार बनाने की स्थिति में पहुंच सकती है और ऐसा Odisha विधानसभा चुनाव के exit poll के आंकड़े बता रहे हैं। Odisha में एक बहुत बड़ा परिवर्तन हमने ये भी देखा कि Odisha में जो लोकसभा के चुनाव हुए थे उसमें भी बीजेपी ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। Exit poll के आंकड़े यही बता रहे हैं। एग्जैक्ट पोल तो इसके लिए कुछ घंटों का और इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन Odisha में इतना बड़ा परिवर्तन हो क्यों रहा है, इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन क्या है और सबसे बड़ी बात कि क्या नवीन पटनायक का और जो बीजू पटनायक के वक्त से जो एक लेगेसी चली आ रही थी, क्या वो खत्म हो जाएगी? हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। पंकज जी, आपको क्या लगता है ये Odisha में जो ये सरप्राइजिंग चीजें निकल कर आ रही हैं, इसके पीछे क्या दिखता है आपको, वजह क्या है?
सरप्राइजिंग नहीं है। पिछले दो तीन सालों से अगर आप Odisha की राजनीति को फॉलो करते तो देख सकते थे कि ये ग्रेजुअल चेंज क्या आ रहा है। पहला रीजन, नवीन पटनायक बाबू की तबीयत।
हम्म।
आपने कई वीडियो में देखा होगा उनका हाथ कांप रहा है, या फिर एक दो वीडियो और आया है जब वो बोल नहीं पा रहे हैं, बैठ रहे हैं। देखिए, उनकी तबीयत पहले की तरह नहीं है, ख़राब है। कोई कितना भी दबाने छुपाने की कोशिश करे, लेकिन ये सच्चाई है। वो पिछले दो सालों से उतने ज़्यादा एक्टिव नहीं है, वो सचिवालय कम जाते हैं वहाँ पे। और आरोप है Odisha के लोगों का कि पंडियन साहब जो है वो, हाँ, वो साउथ के ब्यूरोक्रेट्स हैं, Odisha कैडर है उनका, वो सारा कुछ चला रहे हैं और वो नवीन बाबू को एक तरह से कंट्रोल कर रहे हैं।
वीके पांडियन,
और इसे लेकर बीजू जनता दल के अंदर भी सब कुछ सहज नहीं है। जो पुराने नेता हैं जैसे पिनाकी मिश्रा, सुनने में आया कि उनकी पंडियन साहब से नहीं पटती, तो एक असंतोष बीजू जनता दल के अंदर भी है कि पंडियन कौन होता है Odisha को चलाने वाला। तो एक तो वो कारण है। दूसरा कारण यह है कि वहां भारतीय जनता पार्टी ने पिछले ढाई साल से बहुत ज्यादा मेहनत की है। सुनील बंसल को बहुत सारे लोग जानते होंगे, बहुत अच्छे संगठन करता है। जब उत्तर प्रदेश में चुनाव हो रहा था तो जब किसान आंदोलन यहाँ चल रहा था तो पूरे भारत में नैरेटिव फैलाया गया था कि भाई पश्चिमी उत्तर प्रदेश तो बीजेपी को नुकसान होगा, और सुनील बंसल साहब को वहां की जिम्मेदारी दी गई। उन्होंने एक एक बूथ को मैनेज कैसे किया, क्या, क्या ऐसा किया कि डेढ़ साल के अंदर सबसे बढ़िया जीत हुई है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, विधानसभा चुनाव की बात करूं तो। तो बंसल साहब को लगाया गया कि देखिए आप तेलंगाना, उड़ीसा पे ध्यान दीजिए, वहां हमारा स्कोप बढ़िया है। और उन्होंने उसी वक्त से काम करना शुरू किया। वो पन्ना प्रमुख, जैसे कि वोटर लिस्ट का एक पन्ना, एक आदमी इंचार्ज है, उसका काम है रोज कि मान लिया कि दस आदमी है ना वोटर, तो सप्ताह में एक बार उन दस में से किसी के यहाँ घर बैठ के चाय पी रहे, कैसे हैं, घर में कोई समस्या तो नहीं, छोटी मोटी जो प्रॉब्लम है वो पन्ना प्रमुख सुलझाएगा। अगर पन्ना प्रमुख नहीं सुलझा पाता तो वो मंडल अध्यक्ष को बताता है कि देखिए इनके यहाँ ऐसी समस्या है, तो वो रिलेट कर रहे थे लोगों से, जोड़ रहे थे वो लोगों को। तो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रांग हुआ है वहां बीजेपी का। और तीसरा एक फटिक फैक्टर होता है, नवीन पटनायक, नवीन पटनायक, नवीन पटनायक, नवीन पटनायक, कितनी बार। तो कुछ लोग चलो थोड़ा चेंज करके देखते हैं क्या होता है, तो वो फॉर ए चेंज उसको बीजेपी ने बहुत अच्छे से कैप्चर किया है।
अच्छा, अभी ये भी देखा गया, मेरे ख्याल में पिछले सात आठ महीने पहले तो बीजेपी बीजेडी में सब कुछ बढ़िया था। वो सीन भी, वो तस्वीर भी लोगों ने देखा जब नीतीश कुमार गए थे नवीन पटनायक से मिलने, और नवीन पटनायक जी ने उनके टेबल पर एक ऑडियो रिकॉर्डर रख दिया था उनके सामने, तब नीतीश कुमार अपनी बात कह नहीं पाए, तब वो INDIA अलायंस बना रहे थे।
हम्म। हम्म। उसकी चर्चा उसकी चर्चा है। देखिए रिलेशन आज भी अच्छे हैं। बीच में एक बात चली थी कि बीजू जनता दल और भारतीय जनता पार्टी में गठबंधन हो जाएगा और फिर ये स्वीप कर जाएंगे। बीजू जनता दल और बीजेपी दोनों के रणनीतिकार बैठे और ये कहा कि अगर हम एक तरफ हो जाएंगे तो विपक्ष का स्पेस हम congrss को दे देंगे, congrss जिंदा नहीं होने चाहिए, तो हम ही रहेंगे, तो पक्ष और विपक्ष में। मुझे ऐसा लगता है, आपके exit poll क्या करें नहीं पता, लेकिन इस बार विधानसभा के चुनाव में बीजेडी को थोड़ा सा एज है और लोकसभा चुनाव की जब बार, बारी आएगी तो बीजेपी बीजेपी क्लीन स्वीप करेगी। तो एक अंडरस्टैंडिंग है कि विधानसभा तुम संभालो, लोकसभा हम संभालेंगे। बराबरी बराबरी दिखा रहे हैं, जनता की क्या राय है नहीं पता, लेकिन रणनीति यही है। और मैं आज आपके सामने पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, बीजू जनता दल के दो सांसद आए, चार सांसद आए, एक आए या फिर सोलह सांसद आए, अंत में जब केंद्र को जरूरत पड़ेगी ना वहां राज्यसभा में या लोकसभा में वोट देने की, तो बीजू जनता दल NDA की तरफ ही जाएगा, congrss की तरफ नहीं जाएगा, क्योंकि उड़ीसा के लोग congrss से मोटा मोटी नफरत टाइप का करते हैं।
अच्छा, पहले दर्शकों को भी बता दें, बहुत ध्यान से सुनिएगा कि हम ये चर्चा क्यों कर रहे हैं। एक सौ सैंतालीस विधानसभा की सीटें हैं Odisha में और सरकार बनाने के लिए करीब चौहत्तर सीट्स की आवश्यकता है, होती है वहां पर। तो अभी जो नया सर्वे आया है, जो उस सर्वे के हिसाब से दावा किया जा रहा है, जो एक्सिस माई INDIA का प्रोडक्ट है, उसने कहा है कि बासठ से अस्सी सीटें बीजेपी अपने दम पर ला सकती है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि चौहत्तर सीटों की आवश्यकता है वहां पर सरकार बनाने के लिए, तो इसका मतलब यह है कि बीजेपी अगर 80 सीटें ले आती है तो क्लियर मेजॉरिटी होगी उसकी और सरकार उसकी बन सकती है। ऐसे में बीजेडी के लिए एक बहुत बड़ा झटका होगा, कोई लीडर नहीं है अभी बीजेडी में। अब यहां से अगर बीजेडी हार जाती है तो उसको तो नेता भी चुनना पड़ेगा, नेता भी ढूंढना पड़ेगा।
नहीं, नेता हैं वहाँ पे लोकल, भले ही पंडियन साहब के चलते वो उभर के नहीं आ रहे। मैं बताता हूँ, देखिए, अगर आपके ये आंकड़े विधानसभा चुनाव को लेकर सही है ना कि बीजू जनता दल और बीजेपी को बराबर बराबर वोट शेयर और सीट मिल रही है, तो लोकसभा में तब तो बीजेपी को लैंडस्लाइड विक्ट्री मिल रही है। क्योंकि उड़ीसा के लोगों को मैं जानता हूं, वो जाएंगे ना पोलिंग स्टेशन पे तो प्रधानमंत्री के लिए मोदी को दबाते हैं और मुख्यमंत्री के लिए नवीन बाबू को दबाते हैं, और ऐसे लोगों की संख्या पाँच दस परसेंट है। तो पाँच दस परसेंट अगर स्विंग है लोकसभा में मोदी के पक्ष में, तो ये तो बम्पर विक्ट्री है, मुझे ऐसा लगता है। ये किनका है मुझे नहीं पता, हाँ ये नहीं पता, और मैं ये उन्होंने किया है वो जिम्मेदारी लेंगे।
एक्सिस माई INDIA का ये सर्वे।
मेरा जो आकलन है, वोट शेयर बीजेपी का विधानसभा चुनाव में इकतालीस से तैंतालीस परसेंट है, और ये जो बीजू जनता दल है इसका 45 से 46 परसेंट है। विधानसभा चुनाव के लिए तीन परसेंट वोट से आगे है बीजू जनता दल। लोकसभा चुनाव में शिफ्ट है, मैंने कहा ना कि कुछ लोग ऐसे हैं वहां पे बीजेपी के पक्ष में जब सांसद चुनना है तो बीजेपी के पक्ष में अचानक पांच से सात परसेंट स्विंग हम देखते हैं। तो आप देखिएगा रिजल्ट, लोकसभा चुनाव में बीजेपी का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है और विधानसभा चुनाव में कांटे की टक्कर है, लेकिन कुछ सीटों पर बीजू जनता दल कुछ सीटों से ही सही आगे है। ये मेरा आकलन है अपना, जो मैंने महसूस किया वहां।
खैर, अपने आप में अगर मान लीजिए ये प्रेडिक्शन सही होता है, ये Exit poll सही होता है, उसके बाद आप Odisha में वीके पांडियन का फ्यूचर क्या देख रहे हैं?
नहीं, वीके पांडियन कभी भी उड़ीसा को लीड नहीं कर सकते हैं। मैं बताता हूं, बहुत सारे लोग ये रीजन देंगे।
बीजेडी संभाल लेंगे वो?
नहीं, बीजेडी संगठन संभालना और जनता का चेहरा होना, अमित शाह संगठन संभाल सकते हैं लेकिन चेहरा मोदी है। नवीन बाबू चेहरा है, वीके पांडियन संगठन के और रोजमर्रा के काम देखते हैं, तो दोनों में फर्क है। हो सकता है केसी वेणुगोपाल बहुत अच्छा संगठन चलाते होंगे, लेकिन चेहरा rahul gandhi. केसी वेणुगोपाल के नाम पे वोट नहीं मिलते, पंडियन के नाम पे वोट नहीं मिलते। पंडियन जैसे ही चेहरा बनने की कोशिश करेंगे वो फ्लॉप कर जाएंगे। वो एक लिगेसी आपने बात की ना बीजू जनता दल की, बीजू पटनायक, नवीन बाबू, ये सब हैं। आज भी नवीन बाबू बोलते हैं इज्जत से। ये पहला ऐसा मुख्यमंत्री है उड़ीसा का जो सबसे लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर है, पर उड़िया नहीं आती बोलने, नहीं आती। बिना उड़िया जाने हुए लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर है भाई। मतलब इनका इमेज साधु टाइप का है कि कोई भ्रष्टाचार नहीं। हाँ, अब लगने लगा। वीके पांडियन ने जब से कमान संभाली है तो तीन चार तरह के भ्रष्टाचार के आरोप हैं वहां। एक तो अवैध खनन वाला मुद्दा है, दूसरा कि जो मोदी जी जो अनाज देते हैं ना, वहां पे क्या करते हैं, मोदी जी का अनाज पांच किलो है लेकिन पैकेट जो बांटते हैं उसमें नवीन बाबू का चेहरा है।
ये वहां पे बहुत आरोप है और राज्य सरकारें भी देती है, लेकिन वहां मोदी की योजनाएं वो उसको गांव वाले नहीं बोलते, बोलते नवीन बाबू ने दिया।
अच्छा, ऐसा है कि Odisha में बीजेपी के पास कुछ भी नहीं था, ये भी बात नहीं है। पिछली बार 2019 में 23 सीटें थी और 112 सीटें थी बीजेडी के पास, congrss के पास 9 सीटें थी।
नहीं था। हम्म हम्म।
और congrss में तो इस बार बहुत सारे लोगों ने पार्टी बदली है और बीजेडी की तरफ गए हैं। congrss छोड़ा, बीजेपी।
नहीं, congrss वहां जिस तरह से चली है, मैं बोलूंगा नहीं, अजय कुमार वहां के प्रभारी हैं और ये आदमी बहुत वीआईपी आदमी है। उड़ीसा के जो कांग्रेसी बताते हैं, इनको आना है तो अभी भी वो आईपीएस वाली ठसक है, आधा अंग्रेजी आधा हिंदी मिला मिला के बोलेंगे।
आपने तो उनको फील भी किया होगा जमशेदपुर में।
हाँ हाँ हाँ, वो नहीं, जमशेदपुर में उनको चुनाव लड़ते भी देखा और जमशेदपुर छोड़ते भी देखा। जाते हैं, आते जाते रहते हैं, लेकिन अगर आप दो लोकसभा, तीन लोकसभा, दस पंद्रह साल से अगर आप चुनाव नहीं लड़ रहे, पंद्रह नहीं अभी बारह साल हुए, बारह साल से अगर आप चुनाव नहीं लड़ रहे हैं ना किस क्षेत्र में, तो क्षेत्र की जनता धीरे धीरे भूलना शुरू कर देती है। वो अब delhi की पॉलिटिक्स ज़्यादा कर रहे हैं और वो congrss का कोर टीम में आने की कोशिश कर रहे हैं। congrss में देखिए एक चीज़ खूबी है कि एक बार अगर आप चुनाव लड़कर delhi आ गए तो आपको दोबारा जाने की जरूरत नहीं है। आप राहुल सोनिया congrss मुख्यालय घूमते रहिए, आपका जिंदगी चल जाता है। <laughs> ये congrss में होता है। बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो दोबारा गए ही नहीं अपने फील्ड में।
तो खैर, इस वीडियो को हम यही रोकते हैं। अब आप, आपके हिसाब से क्या ये इतिहास बनाएगी बीजेपी कि पहली बार अपने दम पर Odisha में उसकी सरकार बनेगी? आपके हिसाब से कौन Odisha में विधानसभा चुनाव जीत रहा है? हम लोकसभा की बात नहीं कर रहे हैं, Odisha में विधानसभा चुनाव भी हुए हैं और वहां के रिजल्ट भी 4 तारीख को यानी अब से कुछ घंटों में आने वाले हैं। तो ये चुनाव कौन जीत रहा है कमेंट बॉक्स में बताइए आपके हिसाब से।